हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में हम लोग बात करने वाले WPL के सेकंड मैच के बारे में, जो कि होने वाला है RCB वर्सेस दिल्ली, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच कल दोपहर को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा, वेन्यू होने वाला है ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई। तो दोस्तों फर्स्ट डबल हेडर और ये first day match of WPL, दोनों टीमों का फर्स्ट मैच रहेगा। डिटेल में हम लोग हर प्लेयर को समझेंगे, हर प्लेयर के हम लोग ओवरऑल स्टैट्स प्लस उनका रिसेंट फॉर्म कैसा है वो हम लोग देखेंगे, specially Indian local players, because वो आपके लिए सॉलिड गेम चेंजर्स है, उनके बारे में कोई नहीं जानता और जो मैं आपको बताने वाला हूँ कोई बताएगा नहीं, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या, आपको Telegram Channel पे आ जाना है। क्यों आ जाना है? Because वहीं पे तो आपको फाइनल टीम मिलने वाली है, राइट। सिर्फ WPL की नहीं तो जो भी इंटरनेशनल मैचेस चल रहे हैं सारे मैचेस की आपको वहाँ पे फाइनल टीम्स मिलती है। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिलेगी, तो जरूर ज्वाइन हो जाना। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में। ब्रेबॉर्न का स्टेडियम है, ठीक है। पिच आप लोग देख ही रहे हो, कुछ इस तरीके इस तरीके की ही पिच होती है, थोड़ी थोड़ी ग्रास छोड़ी जाती है because pitch अच्छी रहे बैटिंग करने के लिए थ्रू आउट, और रन यहाँ पे बहुत बनते हैं। ग्राउंड थोड़ा छोटा है और तो बड़े शॉट्स ईजिली लगते हैं। रिसेंटली यहाँ पे तीन टी ट्वेंटी मैचेस हुए थे, women's T twenty matches India versus Australia के, ठीक है। तीनों ऑस्ट्रेलिया ने जीते थे, तीनों में ऑस्ट्रेलिया ने डोमिनेट किया था। फर्स्ट मैच ऑस्ट्रेलिया ने 172 बनाए, इंडिया ने सिर्फ 151 ही बनाए थे। यहाँ पे आठ विकेट पेसर्स को, छह विकेट स्पिनर्स को। फिर ऑस्ट्रेलिया ने 188 बना दिए थे और इंडिया ने भी 181 बना दिए थे, सिर्फ छह सात रन से इंडिया हारी थी, जिसमें सात विकेट स्पिनर्स को थी, एक ही विकेट पेसर्स को मिली थी। फिर नेक्स्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया ने अगेन 196 बना दिए थे और इंडिया 142 पे ऑल आउट हो गई थी। आठ विकेट पेसर्स को, पांच विकेट स्पिनर्स को मिले थे, ठीक है। तो रन तीनों मैचेस में बने, स्पेशली ऑस्ट्रेलियन टीम ने रन बहुत बनाया because वो टीम भी उतनी तगड़ी है। तीन मैच में पेसर्स को 17, स्पिनर्स को 18, तो 50-50 रहा था। स्पिनर्स को ऐसा नहीं था कि बहुत टर्न था, बट जब बड़े शॉट्स लगाने की कोशिश करते हैं तो विकेट्स मिलती है और यहाँ पे स्पिनर्स को विकेट ज्यादा मिलती है वुमेन्स क्रिकेट में, that's why, ठीक है। बाकी पिच बैटिंग करने के लिए बहुत सॉलिड होती है और वही कुछ आपको फिर से देखने को मिलने वाला है। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं सबसे पहले रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बारे में। तो सॉलिड टीम है और उनकी कैप्टन तो सॉलिड है ही भाई, स्मृति मंधाना। सबसे ज्यादा पैसा मिला इनको ऑक्शन में, ठीक है, 3.6 करोड़ उनको मिले हैं और उस टाइप की प्लेयर भी है भाई साहब, उस टाइप की प्लेयर भी है और face of the Royal Challenge Bangalore है। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए, ठीक है, जिसमें मेरे हिसाब से स्मृति मंधाना, सोफी डिवाइन दोनों ओपन करेंगे। सोफी डिवाइन के पास जितना एक्सपीरियंस है या फिर जितना उन्होंने किया हुआ है टी ट्वेंटी क्रिकेट में, इस टीम में किसी ने नहीं किया, अलग लेवल पे बंदी खेलती है, बट रिसेंट फॉर्म खराब है। Ellyse Perry next level form है, जब ये जो तीन मैचेस भी हुए थे उसमें भी इन्होंने बहुत अच्छा किया था, तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। Heather Knight from England, Richa Ghosh जो इन्होंने वर्ल्ड कप में किया, बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। दिशा कासाट, कोई इनके बारे में बात नहीं करेगा, बट सॉलिड प्लेयर है, ठीक है।
एश शोभना है, देन पूनम खेमनार है, सहाना पवार है, मेगन स्कट और रेणुका सिंह इनके दो मेन पेसर और मेरे हिसाब से बेस्ट इंटरनेशनल पेसर्स आप लोग मान के चल सकते हो। Megan Schutt recently T twenty world cup में हाईएस्ट विकेट टेक कर रही है। रेणुका सिंह भी आपको बताया कि रिसेंट फॉर्म उनका जबरदस्त है, तो इनके जो दो मेन पेसर्स है जो पावर प्ले में भी दिखेंगे, मेगन स्कट आपको डेथ में भी दिखेगी, तो ये इनका सॉलिड पॉइंट है। बट इनका थोड़ा सा स्पिन सेक्शन वीक है, वहाँ पे इंडियन स्पिनर्स मिलेंगे जिनको कभी लोगों ने देखा नहीं है, बट आप वीक नहीं बोल सकते हो बिकॉज वो अच्छा कर सकते हैं ऑब्वियसली, ठीक है। तो इसमें एलिस पेरी और सोफी डिवाइन ऑब्वियसली ऑलराउंडर्स है जो आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, स्पेशली एलिस पेरी। बात करते हैं इनके ओवरऑल फॉर्म प्लस इनका recent form, overall stats plus recent form, ठीक है। तो बात करते हैं स्मृति मंधाना की, तो अलग लेवल पे बंदी खेलती है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इनका ठीक रहा था, ठीक है, और कंसिस्टेंट है, एग्रेसिव है। सोफी डिवाइन रिसेंट फॉर्म खराब है, आपके सामने मैंने ऑलरेडी बोल दिया है, बट यार बहुत सॉलिड प्लेयर है, ठीक है, ऑलराउंडर है। बॉलिंग करना बहुत कम कर दिया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, एक भी ओवर नहीं डाला था, तो ये कंसर्न रहेगा। लेट्स सी यहाँ पे कितना बॉलिंग करती है। देन एलिस पेरी, देखो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आपको स्टैट्स उतने इंप्रेसिव नहीं दिख रहे, ठीक है, ग्यारह रन, दो रन नोट आउट, सात रन, क्यों? बिकॉज इनके बैटिंग ऑर्डर वहाँ पे लगभग नंबर पाँच नंबर छः पे आती है, तो वहाँ पे बैटिंग मिलती है नहीं, बिकॉज टॉप ऑर्डर ही मैक्सिमम ओवर्स खेल जाते हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए। और बॉलिंग ये रेगुलरली वहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं करती, दो दो तीन तीन ओवर डालती है, दो दो तीन तीन ओवर भी कभी कभी डालती है, क्योंकि उनके पास बहुत सारे ऑप्शन है। बट यहाँ पे इनका रोल ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, टॉप थ्री में रहेगी तो और भी इंपॉर्टेंट रहेगी, और फॉर्म इनका बहुत जबरदस्त चल रहा है, तो इस हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। हेदर नाइट अच्छे फॉर्म से आई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डिसेंट रन बनाए, नंबर पाँच पे आके thirty two not out, twenty eight, thirty one, captain रही है, कैप्टन इंग्लैंड टीम के, तो एक्सपीरियंस है बहुत कुछ करने का, और बॉलिंग भी ठीक ठाक करती है, बट यहाँ पे बॉलिंग कम करेगी। देन ऋचा घोष अच्छा रहा था T twenty world cup, thirty one not out, forty four not out and forty seven not out, और अच्छे फॉर्म से आ रही है, अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप जीत के आ रही है, तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेगी और विकेट कीपिंग भी देगी। दिशा कासाट, इनके टी ट्वेंटी के स्टैट्स देखो, एट मैचेस थ्री हंड्रेड रन, सिक्सटी का एवरेज, सिक्सटी का हाई स्कोर, स्ट्राइक रेट वन वन फोर का। पिछले दो टी ट्वेंटी मैचेस में पाँच और उन्नीस ही बने हैं, बट प्लेयर में, में क्वालिटी है और इन्होंने हंड्रेड के लिए भी अपना नाम डाला हुआ है, तो इंटरेस्टिंग रहेगी, बहुत इंपॉर्टेंट पिक रह सकती है ग्रैंड लीग के लिए, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं पूनम खेमनार, जो right arm leg break spinner है और बैटिंग भी कर लेती है, right hand batter, right arm leg break spinner, team चाहे एक्स्ट्रा बैटर खिलाना चाहती है, एक्स्ट्रा ऑलराउंडर खिलाना चाहती है तो इनको खिला सकती है। ओडीडी मैचेस में सेवन मैचेस में थ्री फोर्टी एट रन है, जो recently senior womens T twenty ODD ODD जो ट्रॉफी हुई थी उसमें इन्होंने थ्री फोर्टी एट बनाए थे सात मैच में और सात विकेट्स भी निकाली थी, तो इनका थोड़ा नोट करके चलना, ठीक है। उसके बाद बात करें एश शोभना की, तो छह विकेट्स निकालती इन्होंने senior women's T twenty trophy में, तो इनका नोट करके चलना, ये भी right arm leg break spinner है, गेम चेंजर साबित हो सकती है। Sahana Pawar left arm orthodox spinner, ODT का जो टूर्नामेंट हुआ था रिसेंटली, वहाँ पे ग्यारह मैचेस में तेरह विकेट्स निकाले थे डोमेस्टिक में, और टी ट्वेंटीज में three wicket, zero wicket, two wicket, zero wicket, तो पिछले चार मैच में पांच विकेट्स निकाल के आई है। तो ये दोनों स्पिनर्स का थोड़ा सा नोट करके चलना, ठीक है। हो सकता है पूनम खेमनार खेले ना, तो वो भी नोट करके चलोगे। मेगन स्कट, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में नेक्स्ट लेवल फॉर्म में थी, पांच मैच में करीबन उन्होंने निकाली थी आठ नौ विकेट्स, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। 96 मैचेस में 124 विकेट्स है, तो यही से पता चलता है कि विकेट टेकर है। Renuka Singh she is again wicket taker, power play bowler, power play में डैमेज कर सकती है अगेन। पिछले पांच मैचेस में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सात विकेट्स निकाली थी। बेंच पे डैनवन निकॉक, देखो यार प्लेइंग इलेवन में खेलना मुश्किल रहेगा बिकॉज चार ओवरसीज प्लेयर्स और इनकी जगह बन पानी मुश्किल है, बट अगर खेलती है तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेगी बिकॉज ऑलराउंडर है, विकेट्स निकालती है, बैटिंग अच्छी कर लेती है, तो नोट करके चलना, ठीक है। बात करते हैं प्रीति बोस की, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, पांच मैच में पांच विकेट्स इनके नाम पे, ठीक है, टी ट्वेंटी में, तो इनको थोड़ा नोट करके चलो, हो सकता है आपको खेलती हुई दिखे। कोमल झंझाड़, जितना इनके बारे में सुनने मिल रहा है ना, किसी और के बारे में सुनने नहीं मिल रहा है। लेफ्ट आर्म पेसर है और मानी जा रही है कि इंडिया की नेक्स्ट बेस्ट पेसर रहेगी, तो ये आपको प्लेइंग इलेवन में दिख सकती है, देर इज हाई चांसेस, तो ये भी नोट करके चलोगे। ओडीडी में सात मैच में अठारह विकेट्स निकाली थी। Shreyanka Patil right arm medium from Maharashtra, छह टी ट्वेंटी मैचेस में सात विकेट्स इन्होंने भी निकाले थे, इनका थोड़ा नोट करके चलना। इंद्रानी रॉय एक बड़े हिटर मानी जाती है, बड़े शॉट्स के लिए एग्रेसिव प्लेयर मानी जाती है, जो विकेट कीपर बैटर है, बट प्लेइंग इलेवन में खेलने के चांसेस कम रहेंगे। एरिन बर्न्स अगेन एक अच्छी ऑलराउंडर है, बट अगेन प्लेइंग इलेवन में थोड़े खेलने के चांसेस कम है। और Kanika Ahuja left hand batter है, right arm oblique spin bowling कर लेती है, एक विकेट इन्होंने लास्ट टी ट्वेंटी मैच में निकाला हुआ है, ठीक है। तो बढ़ते आगे, बात करते हैं अब हम लोग दिल्ली कैपिटल्स के बारे में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। मेग लैनिंग इनकी कैप्टन है, जेमा रॉड्रिगस इनकी वाइस कैप्टन है और ओपन करेंगी शफाली वर्मा प्लस जेमा रॉड्रिगस। फिर Meg Lanning at three, Alice Capsey at four, Marizanne Kapp at five, Jasia Akhtar, इनका नोट करना, ठीक है, जासिया अख्तर अभी से बोल रहा हूँ, ठीक है। देन शिखा पांडे, तानिया भाटी इनकी wicket keeper batter, Jess Jonassen Radha इनकी दो left arm orthodox spinner, Tara Norris from USA, ये है इनकी एसोसिएट प्लेयर। तो एक रूल है वो wpl में कि आप four overseas player plus one associate player को खिला सकते हो, मतलब आप प्लेइंग इलेवन में पांच ओवरसीज प्लेयर को खिला सकते हो जिसमें से एक एसोसिएट नेशन से होना चाहिए। बट दिल्ली कैपिटल्स से एक ऐसी टीम है, सिर्फ एक टीम ऐसी है जिन्होंने तारा नॉरिस को पिक किया, एक एसोसिएट नेशन के प्लेयर को पिक किया, ठीक है, एक ही टीम दिल्ली कैपिटल्स, तो ये पांच ओवरसीज प्लेयर को खिला सकती है। बाकी टीम्स ने किसी भी एसोसिएट नेशन के प्लेयर को पिक नहीं किया है, ठीक है, तो ये बात याद रखना। बात करते हैं इनके ओवरऑल स्टैट्स प्लस इनके रिसेंट फॉर्म के बारे में। तो शफाली वर्मा का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ठीक रहा था, thirty three, twenty eight, twenty four की तीन डिसेंट इनिंग्स थे। आपको पता है हिट और मिस टाइप प्लेयर है, जरूरत पड़ने में थोड़ी बहुत right arm leg break spin bowling कर लेती है। जॉन रॉड्रिगस ने 43 के जबरदस्त पारी खेली थी सेमीफाइनल में, ठीक है, और 53 नोट आउट बनाए थे अगेंस्ट पाकिस्तान, तो सॉलिड प्लेयर है, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली इस पूरे वुमेन्स प्रीमियर लीग में, वाइस कैप्टनसी भी आपको करती हुई दिखेगी। Meg Lanning again consistent batter, 36 इनका एवरेज बनता है टी ट्वेंटी क्रिकेट में, अच्छा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी रहा था, कैप्टनसी भी करेगी और आपको पता है कितना एक्सपीरियंस इनके पास कैप्टनसी का और कितनी सक्सेसफुल रह चुकी है ऑस्ट्रेलिया के लिए। एलिस कैप्से फ्रॉम England T twenty world cup की एक पारी आई थी 51 की जबरदस्त, 22 बॉल में समथिंग, बट अगले बाकी चार मैचेस में रन नहीं बने थे। बॉलिंग नहीं करती इंग्लैंड के लिए, बट ये डोमेस्टिक में बॉलिंग ठीक ठाक करती है, रेगुलरली करती है, स्पेशली हंड्रेड में, तो वो भी इनके पास एक रोल रहेगा ऑफ ब्रेक स्पिन बॉलिंग करने का, और एग्रेसिव खेलती है, एक ही गियर में खेलना पसंद है, ये भी नोट करना। Marizanne Kapp solid batter T twenty world cup में एज अ बॉलर बहुत अच्छा रहा था, two wicket two wicket two wicket zero wicket two wicket, तो कंसिस्टेंट विकेट टेकर है और जरूरत पड़ने में अच्छी खासी बैटिंग करती है और मैच विनर है, बड़े मैच के प्लेयर मानी जाती है, ठीक है। जासिया अख्तर, अभी इनके स्टैट्स देखो, मैं आपको प्लेइंग इलेवन जब दिखाई तभी बताया था, तभी नोट करने बोला था। जो लास्ट इनके सत्रह टी ट्वेंटी मैचेस में 589 रन बना चुकी है 39 के एवरेज से, जिसमें स्ट्राइक रेट इनका 130 का है, जिसमें एक 100 भी लगा चुकी है, ठीक है। और ओडीडी में नाइन मैचेस में 500 रन से 62 के एवरेज से, जिसमें हाईएस्ट स्कोर 155 हुए। पिछले चार टी ट्वेंटी मैच में 56 not out 47 run. तो जिस तरीके से उन्होंने बैटिंग करी हुई है, इनका भाई साहब नोट करना, अगर ये बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा ऊपर दिखे, ये सॉलिड पी के बड़े बड़े शॉट्स लगाने के लिए जानी जाती है और मुझे लगता है WPL में बहुत अच्छा कर सकती है, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं शिखा पांडे के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के तीन मैच में तीन विकेट्स निकाले थे, विद न्यू बॉल बॉलिंग करना जानती है, बहुत सारा एक्सपीरियंस है और नीचे थोड़ा बहुत बैटिंग कर लेती है। तानिया भाटिया इनकी मेन विकेट कीपर रहेगी, इनका रोल विकेट कीपिंग का ही है, इंडिया की बेस्ट विकेट कीपर मानी जाती है, बट एज अ बैटर बहुत स्ट्रगल करती है बिकॉज उतनी टी ट्वेंटी के लायक बैटर है नहीं। वन सेवेंटी थ्री सिर्फ इन्होंने रन बनाए इंडिया के लिए फिफ्टी थ्री मैचेस खेल के, तो समझ सकते हो। Jess Jonassen quality spinner, death में बॉलिंग करने के लिए जानी जाती है, ऑस्ट्रेलिया के लिए हमेशा डेथ में बॉलिंग करती है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पांच मैच में सिर्फ चार विकेट है, बट प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। Radha Yadav T twenty world cup के चार मैच में सिर्फ तीन विकेट्स मिले थे, बट ये again very good left arm orthodox spinner, consistent wicket निकालने के लिए जानी जाती है और यहाँ पे अच्छा करती है, आपको दिखेगी, बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेती है और फील्डर बहुत अच्छी है। तारा नॉरिस फ्रॉम यूएसए, पिछले चार पांच ओडीडी मैचेस में देखो तो सात विकेट्स निकाले हैं, टी ट्वेंटी मैच में पांच मैच में चार विकेट्स है, लेफ्ट आर्म पेसर है, इंपॉर्टेंट रहेगी, गेम चेंजर बन सकती है। लॉरा हैरिस बड़े शॉट्स के लिए जानी जाती है, नंबर छः नंबर पाँच पे बहुत अच्छी पिक थी, बट चार ओवरसीज प्लेयर्स के साथ ही हम लोग खेल सकते हैं, तो इनकी जगह थोड़ी सी मेरे हिसाब से मुश्किल से बनेगी। स्ट्राइक रेट से पता चलता है 155 का स्ट्राइक रेट, ये बड़े शॉट्स लगाती है, बड़े बड़े सिक्सेस लगाती है, बट प्लेइंग इलेवन में खेलना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं अरुंधति रेड्डी की, राइट आर्म पेसर है, ठीक है। पूनम यादव एक टाइम पे इनका खौफ था, एक टाइम पे ये अलग लेवल पे बॉलिंग करती थी, बट पिछले दो तीन साल इनके ना बहुत खराब गए, पता नहीं क्यों सडनली इनका पूरा वो जो विकेट टेकिंग एबिलिटी पूरी खत्म हो गई। देखो इनके 72 टी ट्वेंटी मैचेस में 98 विकेट्स है, तो ये एक से ज़्यादा विकेट्स निकालती है। और मुझे याद है जो 2020 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसमें इन्होंने नेक्स्ट लेवल बॉलिंग करी थी, बट उसके बाद इनका फॉर्म खराब हुआ है, इस बात की देखते क्या होता है, ठीक है। मिनू वानी है, लेफ्ट हैंड बैटर है, ऑफ ब्रेक स्पिनर है, ऑलराउंडर है, ट्राई कर सकते हो। ओडीडी नवंबर 2021 में अच्छा किया था। स्नेहा दीप्ति ये राइट हैंड बैटर है, डिसेंट स्टैट्स है। अपर्णा मोंडल इनके भी डिसेंट स्टैट्स है। और तिता साधु, हाँ ये अंडर 19 प्लेयर है जिन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप के फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच बनी थी, दो विकेट्स निकाली थी, कंसिस्टेंटली अच्छी बॉलिंग करी थी, तो ये हो सकता है आपको प्लेइंग इलेवन में दिखे, तो इनका थोड़ा सा नोट करके चलना। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग प्लेयर बैटर्स के बारे में। तो स्मृति मंधाना को ना के सामने कौन कैसा करता है। स्मृति मंधाना, जेस जोनासन तीन बार इनको आउट कर चुकी है, बट 39 बॉल में 61 रन दिए हैं। मरीजन कैप इनको तीन बार आउट कर चुके हैं, 74 रन देके। पूनम यादव ने इनको दो ही बॉल में एक बार आउट किया हुआ है, कैप से ने कभी आउट नहीं किया। सोफी डिवाइन, जेस जोनासन इनको टोटल चार बार आउट कर चुके हैं, 110 रन देके 98 बॉल में। मरीजन कैप तीन बार आउट कर चुके हैं, 83 बॉल में 86 रन देके। पूनम यादव दो बार आउट कर चुकी है, राधा यादव ने एक बार आउट किया है, अरुंधति अरुंधति रेड्डी एक बार आउट कर चुके हैं, शिखा पांडे एलिस कैप्से ने कभी आउट नहीं किया। एलिस पेरी, जेस जोनासन इनको आउट कर चुके हैं टोटल सात बार 80 बॉल में 63 रन देके, बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। राधा यादव दो बार आउट कर चुकी है, मरीजन कैप भी दो बार आउट कर चुकी है, पूनम यादव भी दो बार आउट कर चुकी है। तो ऑल फोर मेन बॉलर्स ने परेशान किया है पेरी को, बाकी पांडे, कैप्से और रेड्डी ने कभी आउट नहीं किया। हेदर नाइट, जेस जोनासन इनको दो बार आउट कर चुकी है, शिखा पांडे दो बार आउट कर चुकी है, राधा यादव ने एक बार आउट किया है, कैप ने एक बार आउट किया सेवेंटी बॉल में सिर्फ सेवेंटी वन देके, कैप्से ने एक बार इनको आउट किया हुआ है, ठीक है। तो ये नोट करके चलना। और पूनम यादव ने 28 बॉल में सिर्फ तेरह रन दिए हेदर नाइट को, तो वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। ऋचा घोष, जेस जोनासन एक बार आउट कर चुके ट्वेंटी फोर बॉल में, राधा यादव इनको एक बार आउट कर चुके और किसी ने आउट नहीं किया। और डैनवेन निकक, जेस जोनासन दो बार आउट कर चुके, कैप दो बार आउट कर चुके, जो डैनवेन निकक कैप की वाइफ है, ठीक है, बट <laughs> 32 बॉल में 11 रन देके दो बार आउट, ठीक है, और किसी ने आउट नहीं किया है। एक कांस्टेंट आपको नाम देखने को मिला होगा, Jess Jonassen, Jess Jonassen, Jess Jonassen, Jess Jonassen, Jess Jonassen, तो और जेस जोनासन, तो सोचो कितनी इंपॉर्टेंट रहने वाली है जेस जोनासन, ओके। बात करते हैं अब हम लोग अगले बैटर्स की, तो शफाली वर्मा। शफाली वर्मा को परेशान कौन करता है? तो एलिस पेरी बहुत बुरी तरीके से परेशान करती है, चार बार आउट कर चुके हैं, 43 रन देखे 30 बॉल्स में। तो ये आपको पावर प्ले में पेरी बॉलिंग करती दिखेगी, शफाली वर्मा आपको ओपन करती दिखेगी और वहां पे पेरी शफाली वर्मा को आउट करने के चांसेस रहेगी। मेगन स्कट भी दो बार आउट कर चुकी है, बट 57 बॉल में 98 रन दिए हैं, ठीक है, और किसी ने आउट नहीं किया। जेमिमा को स्कट ने तीन बार आउट किया, 47 बॉल में 60 देके। पेरी दो बार आउट कर चुकी है, 57 बॉल में सिर्फ 52 रन देके। डिवाइन ने एक बार आउट किया है, डैनवेन निकक एक बार आउट कर चुकी है। मेग लैनिंग, मेगन स्कट इनको पांच बार आउट कर चुकी है, इंटरेस्टिंग रहेगा। सोफी डिवाइन इनको तीन बार आउट कर चुकी है, पेरी ने एक ही बार आउट किया है और रेणुका सिंह ने भी एक ही बार आउट किया हुआ है, ठीक है। एलिस कैप्से, रेणुका सिंह एक बार, सोफिया डिवाइन एक बार, दोनों दोनों ने एक एक बार आउट किया हुआ है। मरीजन कैप, डिवाइन दो बार आउट कर चुकी है इनको, मेगन स्कट एक बार इनको आउट कर चुकी है, एलिस पेरी ने तीन बॉल में इनको एक बार आउट किया हुआ है। लॉरा हैरिस को मेगन स्कट टोटल पांच बार आउट कर चुकी है, ट्वेंटी सिक्स बॉल में फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स रन देके। डिवाइन दो बार आउट कर चुकी है, डैनवेन निकक भी एक बार आउट कर चुकी है, ओके। तो मेगन स्कट का आपको वहाँ पे कांस्टेंट नाम दिखा है लगभग हर जगह पे, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है ऑब्वियसली। डिवाइन का भी नाम देखने को मिला है, बट डिवाइन बॉलिंग अभी रिसेंटली बहुत कम करती है, तो वो एक कंसर्न है। और Perry is there with new ball डालेगी, रेणुका सिंह भी आपको न्यू बॉल बॉलिंग करती हुई दिखनी चाहिए, ओके।
दोस्तों स्क्रीन देख ही रहे हो, नाइन प्लेयर्स टोटल में पिक कर चुका हूँ अपने टीम में, ठीक है। और यहाँ मैं कोई छेड़खानी नहीं करूँगा स्मॉल लीग में, स्मॉल लीग में यही नाइन प्लेयर्स मेरे रहेंगे। अब हमें और दो प्लेयर्स को पिक करना है, तो विकेट कीपर सेक्शन में तो कोई है नहीं पिक करने लायक, बिकॉज तानिया भाटिया की बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे और इन दोनों के खेलने के ऊपर मुझे डाउट है, मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। बैटिंग में ये तीन इंपॉर्टेंट बैटर्स मैं पिक कर चुका हूँ, बट इनके अलावा ऑप्शंस देखो, मैं नीचे से स्टार्ट करूंगा। स्पेशली दो Indian players, दिशा जा, जासिया अख्तर और दिशा काशाट कासाट, ठीक है, दोनों बहुत अच्छी प्लेयर्स हैं। अख्तर का रिसेंट फॉर्म बहुत टॉप लेवल है, बड़े बड़े शॉट्स लगाती है, ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं। जस्ट बैटिंग ऑर्डर चेक कर लेना इनकी, और अगर टॉप फोर में दिख जाए ना, ट्राई कर जरूर ट्राई जरूर करना, ठीक है, ग्रैंड लीग में स्पेशली। अब हम लोग चलते हैं थोड़ा स्मॉल लीग के ऊपर, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे Sophie Devine, Heather Knight, Alice Capsey, all three are very good. Devine का सिलेक्शन हाई है बिकॉज नॉन प्लेयर है, बॉलिंग करती है, बट अभी बॉलिंग नहीं कर रही रिसेंट पास रिसेंट टाइम में, वो एक कंसर्न है। तो अगर ऑलराउंडर एज ऑलराउंडर खेलेगी तो हम लोग जरूर लेंगे, बट सिर्फ बैटर खेल रही है तो रिसेंट फॉर्म खराब है, तो उस वजह से मैं नहीं ले पाऊंगा, बट आप ले सकते हो। पब्लिक ने लिया हुआ है। कैप्से यंग टैलेंट, एग्रेसिव, हिट और मिस है, बट जब हीट होगी ना तो फोर और सिक्स में डील करेगी, तो वहां पे एक्स्ट्रा पॉइंट्स देगी। हाँ, बॉलिंग अगर करेगी तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। हंड्रेड में रेगुलर बॉलिंग करती है, इसी वजह से हंड्रेड में हमारे रेगुलर कैप्टन वाइस कैप्टन भी रहती है। But I well sorry international cricket में बॉलिंग नहीं करती है टू फॉर इंग्लैंड, यहाँ पे पता नहीं कितना करेगी, तो मुझे वो डाउट है। अगर बॉलिंग करेगी तो फिर हमारी टीम में हंड्रेड परसेंट रहेगी। And then Heather Knight is there, ये भी इंग्लिश प्लेयर है, सॉलिड बैटर है, नंबर चार नंबर पाँच पे आपको मिल जाएगी। ऑलराउंडर में तीन ऑलराउंडर्स ले चुका हूँ, डैन वैन निकक मेरे हिसाब से नहीं खेलेगी, और यहाँ से जो भी खेलेगा मैं आपको ग्रैंड लीग ही सजेस्ट करूंगा। बॉलिंग में दोनों इंपॉर्टेंट बॉलर्स ले चुका हूँ फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, मेगन स्कट और Jess Jonassen. Renuka Singh Thakur is there, मैं ले लेता हूँ अभी के लिए, बिकॉज यार विकेट टेकर यार विकेट टेकर को नहीं छोड़ते अभी इस पॉइंट पे। इसके अलावा देखो Radha Yadav left arm orthodox spinner, important player, Shikha Pandey right arm medium, थोड़ी बहुत बैटिंग। देन पूनम यादव, अगर पूनम यादव खेलेगी तो हम लोग लेंगे because she is a wicket taker, she is genuine wicket taker. Recent form अच्छा रहा नहीं है बट गेम चेंजर बन सकती है। तीता साधु के बारे में बात कर चुका हूँ, तारा नॉरिस के बारे में बात कर चुका हूँ, ठीक है, लेफ्ट आर्म पेसर याद रखना। और झंझाड़ बहुत क्लियरली बात करी मैंने इनके बारे में, ठीक है, बहुत क्लियरली याद रखना ये बात, ठीक है। फाइनल प्लेयर में कौन ले रहा हूँ मैं, एक्चुअली थोड़ा यहाँ पे कंफ्यूज था एलिस कैप्से में, ठीक है, मैं एलिस कैप्से और सोफी डिवाइन, यहाँ पे मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ अभी के लिए। मैं तो सेफ में थोड़ा सा रिस्क लेके एलिस कैप्से के साथ हूँ। बाकी देखते हैं यार फाइनल प्लेयर हम लोग देखेंगे कि क्या सिचुएशन बनती है, क्या दोनों टीमों की बैटिंग ऑर्डर रहेगी, उसके अकॉर्डिंग हम लोग जो बाकी दो फाइनल प्लेयर्स हम लोगों ने पिक किए वहाँ पे हम लोग आगे पीछे कर सकते हैं। बट अभी के लिए मेरी ये टीम बनती है, ये फाइनल टीम नहीं, ऑब्वियसली फाइनल टीम तो टॉस के बाद ही मिलेगी Telegram Channel पे, तो Telegram Channel से ज्वाइन हो जाना है। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। बात करते हैं कैप्टन एस कैप्टनसी की।
Ellyse Perry, Marizanne Kapp, Smriti Mandhana, मेरे हिसाब से ये top three captain vice captaincy option है फॉर दिस मैच, ठीक है। फॉर दिस मैच सेफ जाना है मेरे हिसाब से ये दोनों, बिकॉज ऑलराउंडर से, ठीक है। प्योर बैटर के लिए जाना है, स्मृति मंधाना इज देयर, बिल्कुल जा सकते हो। इन तीनों के अलावा सोच रहे हो तो मुझे लगता है Jemimah, Shafali, Meg Lanning, all three are very good. Cap से ट्राई कर सकते हो, अगर बॉलिंग कर रही है तो फिर बहुत अच्छी ऑप्शन बन जाएगी सडनली, ठीक है। एंड देन बॉलिंग में ये दोनों बॉलर्स ट्राई कर सकते हो। मैं कैप्टनसी अभी के लिए दे रहा हूँ एलिस पेरी को, वाइस कैप्टनसी मरिजन कैप को। पेरी अगर बॉलिंग करेगी ना तो फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑप्शन है, और अगर टॉप थ्री में रहेगी तो स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑप्शन है, उनको कैप्टनसी देना। तो मैंने अभी के लिए उन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टनसी दी है। बाकी देखते हैं एक्चुअल बैटिंग ऑर्डर में क्या मिलती है टॉस के टाइम पे, उसके अकॉर्डिंग फिर हम लोग चेंजेस कर सकते हैं, बिकॉज बैटिंग ऑर्डर बहुत मैटर करेगी। दोनों टीमों का फर्स्ट मैच है तो टीमें क्या सोच रही है उनके हिसाब से वो तो हमें टॉस के टाइम पे पता चलेगा। हमने जो भी सोचा है अब तक उसके अकॉर्डिंग हमने टीम बनाई हुई है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे दी। बाकी टॉस के टाइम पे देखते हैं मेरे भाई। तो आ जाओ Telegram Channel पे, वहाँ पे आपको फाइनल टीम मिलेगी, फाइनल अपडेट्स मिलेंगे, फाइनल मेरी भी टीम मिल जाएगी। तो आ जाओ Telegram Channel पे, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करो, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, जब नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you so much guys for watching.